कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव, आप मेरे साथ देख रहे हैं बात अपने देश की। दोस्तों, चूंकि हमारा जो कार्यक्रम का नाम है उसका सीधा सरोकार देश से है और आज जो हमारा मुद्दा है वो बहुत अहम मुद्दा है, क्योंकि इस मुद्दे का देश के विकास के साथ भी योगदान है, देश की जनता के साथ भी एक जुड़ाव है और जुड़ाव है देश के व्यापारियों के साथ भी। इसी आज जो हमारा मुद्दा है वो है ई कॉमर्स व्यापार। दोस्तों, हम लगातार जो हम लोग की परिपाटी रही है वो रही है सामाजिक परिपाटी, और वो भी परिपाटी ऐसी रही है जिसमें हम अलग-अलग चीज़ों के लिए अलग-अलग लोगों पर निर्भर रहते थे। यानी हमारे लिए दूध वाला अलग होता था, अखबार वाला अलग होता है, सब्जी वाला अलग होता है और राशन वाला अलग होता है, जूते वाला अलग होता है, प्रेस वाला अलग होता है। हर एक के लिए हमने अलग व्यवस्थाएं बनाई हुई है। पर जब से ई कॉमर्स कंपनियों का दबदबा बढ़ा है तब से हमारे जो सुख सुविधाएं हैं, जो हमारी ज़रूरत की चीज़ें हैं, वो सारी एक ही जगह पर मिलनी शुरू हो गई है। क्योंकि जिस तरह से रिटेल का व्यापार अब एक बड़े पैमाने पर शोरूम में तब्दील हो गया है, तमाम तरह के शोरूम ऐसे हैं जिनमें यहाँ पर सब कुछ मिलता है, यहाँ मुझे उनके नाम बताने की ज़रूरत नहीं है। और तमाम तरह की कंपनियां आज आ चुकी हैं जो आपको खाने से लेके, सब्जी से लेके, कपड़े से लेके, इलेक्ट्रॉनिक आइटम से लेके बड़े-बड़े चीज़ें जो आपको चाहिए, जो आपकी ज़रूरत है, वो आपको मुहैया कराती हैं आपके घर पर। यानी आप घर के बाहर भी नहीं पहुंचना है, आपको दरवाजे पर भुगतान करना है और दरवाजे पे आपको वो चीज़ मिल जाएगी। तो ये जो कंपनी यहाँ है ई कॉमर्स, इन्होंने देश के व्यापार को बड़ा उन्नत बना दिया है, पर साथ ही साथ कबर तोड़ी है ऐसे खुदरा व्यापारियों की जो आपके मोहल्ले, आपके पड़ोस में, आपकी कॉलोनी में और आपके गांव में, आपके ज़िले में, आपकी गलियों में पाए जाते हैं, जो आपकी तमाम ज़रूरतों को पूरा करते हैं। तो अगर व्यापार कहीं बड़ा है, कहीं लाभ हुआ है, तो कहीं नुकसान भी है। नुकसान इसलिए क्योंकि कई बार हम जो सामान पसंद करते हैं वो सामान नहीं आता है, कई बार हम जो सामान मंगाते हैं वो सामान हमको मिलता नहीं है, कई बार उस सामान की गुणवत्ता भी खराब होती है। तो तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे पास में खराब होती हैं या हमारे लिए नुकसानदेह होती है, और तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो बेहतर भी हैं। बेहतर क्या है?
बेहतर यह है कि जो भी ई कॉमर्स कंपनी आपको सामान भेजती है, वो सामान के साथ भेजती है आपको बिल, यानी आपका बिल भेजती है। बिल में तमाम टैक्सेस जुड़े रहते हैं, वो टैक्स राजस्व के रूप में सरकार के पास जाता है और सरकार उसको उपयोग करती है आपके ही विकास में, आपके ही देश के विकास में। तो कहीं ना कहीं इस ई कॉमर्स कंपनियों का फ़ायदा भी है। फ़ायदा ये इसलिए है क्योंकि अब आपको हर जगह पर एक चीज़ मिल जाती है, एक ही जगह पर मुहैया हो जाती है, चीज़ भी अच्छी रहती है। और सबसे बड़ी बात उनकी उपयोगिता की है तो वो होते हैं रेट, यानी जो प्राइस है, जो मूल्य है सामानों का, वो भी अपेक्षाकृत जो खुदरा व्यापारी है उनसे कम रहता है। क्योंकि खुदरा व्यापारी लमसम देखा गया है कि हर चीज़ को एमआरपी पे बेचते हैं, यानी मैक्सिमम रिटेल प्राइस, यानी उस जो वस्तु है, जो चीज़ है, जो सामान है, उसका जो अधिकतम मूल्य है, मैक्सिमम रिटेल प्राइस, उस पर बेचते हैं। और जो हमारी ई कॉमर्स कंपनियां हैं, उसी उत्पाद को, उसी सामान को, उसी गुणवत्ता के साथ में आपको कम बेच कीमत पर बेचती हैं, अलग अलग योजनाओं के साथ बेचती हैं, आपके घर पे मुहैया कराती हैं और साथ ही साथ उनकी गुणवत्ता भी अच्छी होती है, कहीं उस पर कमी नहीं पाई जाती है। कुछ एक केस अगर छोड़ दें आप तो लगभग सामान अच्छा मिलता है और जिसका लाभ होता उपभोक्ता को, क्योंकि उनकी एक अपनी योजना है, उनकी एक अपनी व्यवस्थाएं हैं। वो आपको चाहे दवाई लेंगे, चाहे आप कपड़े लेंगे, चाहे जूते लें, चाहे ब्रांडेड सामान लें, चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान लें, सारे सामान में आपने कुछ ना कुछ छूट जरूर देते हैं वो, क्योंकि उनका व्यापार बहुत बड़ा है। व्यापार बड़ा है और चैनल बहुत बड़ा है। वो अपने आप को बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट नहीं करते हैं। एडवर्टाइजमेंट कंपनी अपनी अपनी करती हैं, जो कंपनियां उत्पाद बनाती हैं, पर ई कॉमर्स कंपनी अपने एडवर्टाइजमेंट बहुत ज़्यादा नहीं करती हैं, क्योंकि उनको पता है कि उनका उत्पाद जो है वो सीधे कंपनी से, उनके माध्यम से उपभोक्ता तक पहुंचता है, जिससे उसमें कुछ लोग रियायत भी दे देते हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है, ई कॉमर्स कंपनियां हैं, उनके नुकसान भी हैं और फायदे भी हैं। फायदे मैंने आपको बताए कि किस तरह फायदे रहते हैं, नुकसान भी बताए कि जो व्यापार है वो लगातार, जो खुदरा व्यापार है वो लगातार इस इन कॉमर्स कंपनियों के कारण लगातार कम होता जा रहा है, क्योंकि छूट नहीं मिलती, व्यवस्थाएं नहीं मिलती, घर पे डोर स्टेप पे सामान नहीं मिलता, यानी आपके घर की दहलीज पे आपको सामान नहीं मिलता है, और तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो खुदरा व्यापार में। पर ये खुदरा व्यापार हमारे सामाजिक सरोकार से जुड़ा हुआ है, क्योंकि अगर खुदरा व्यापार नहीं होगा तो आपको आम जनता कैसे उस चीज को समझ पाएगी कि खुदरा एक व्यापार नहीं है। आपकी पड़ोस की पंसारी की दुकान के पंसारी दुकान नहीं है, उसके साथ आपके संबंध भी हैं।
आपके व्यापार करने से, आपके सामान लेने से उसकी भी जीविका चलती है। तो कहीं ना कहीं उसकी जीविका पे भी व्यवधान भी आ रहे हैं। अगर उससे हम लोग सामान नहीं लेते, अगर हम लोग सामान केवल ई कॉमर्स कंपनियों से मंगाते रहते हैं, पर ई कॉमर्स कंपनियां लगातार उनका दबदबा है वो बढ़ता जा रहा है। हम लगातार इस चीज़ों को देख रहे हैं कि तमाम ई-कॉमर्स कंपनियां आई, धीरे धीरे उन्होंने व्यवस्थाएं की और जो व्यापार था वो पूरी तरह से आज ऑनलाइन हो गया है, पूरी तरह ऑनलाइन। तमाम तरह के जो आपके कैश पे के जो पेमेंट थी वो व्यवस्थाएं चेंज हो गई है, ऑनलाइन पे हो गए, चाहे गूगल ले लीजिए, चाहे पेटीएम पे ले लीजिए, रुपये ले लीजिए, तमाम तरह की भीम पे ले लीजिए, तमाम तरह की योजनाएं ऐसी हैं जो कि आपको कैश भुगतान नहीं करना है, आपको केवल अपने मोबाइल से भुगतान करना है। और इसके साथ ही तमाम तरह की जो व्यवस्था है वो भी ऑनलाइन हो गई है। जैसे अगर आपको आपको कहीं जाना है तो वो भी अपने आप में व्यापार होता है। गाड़ी कहते हैं ना, ई ओला और उबेर, तमाम तरह की कंपनियां चल रही हैं जो आपके व्यापार को करती हैं और आप बुक करते हैं और आप बैठ के चले जाते हैं। वो गाड़ियाँ आपके डोर स्टेप पे आती है, आपके घर के दरवाजे पर आती है, आप उन पर बैठ के चले जाते हैं और अपने गंतव्य स्थान पर पहुंच जाते हैं। तो ये भी एक प्रकार से ऑनलाइन व्यापार हुआ। इसके साथ ही ऑनलाइन व्यापार जो आप तमाम चीज़ें खरीदते हैं, चाहे वो सब्जी हो, चाहे सामान हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम हो, चाहे कपड़े हो, जो भी आप चीज़ चाहे, जो भी आपकी ज़रूरत की चीज़ें हैं, चाहे वो रोज़ाना रोज़ की ज़रूरत हो और चाहे आपकी स्थायी ज़रूरत हो, वो सारी चीज़ें आपको मुहैया हो जाती हैं आपके घर की दहलीज पर। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि जिस तरह से आज इन कंपनियों के कारण जो खुदरा व्यवसाय वो दिक्कत में आया है, ये अपने आप में बहुत बड़ी समस्या है। क्योंकि अगर आपका व्यवसाय इस कारण कम होगा तो बहुत दिक्कतें आ सकती हैं। क्या होता है, ई कॉमर्स कंपनियां उनका लगातार दबदबा बढ़ता जा रहा है और साथ ही साथ बढ़ रहा है छोटे व्यापारियों में उनका विरोध। छोटे व्यापारी लगातार इन कंपनियों का विरोध करते हैं और तरह तरह माध्यम से ज्ञापन देते रहते हैं सरकार के लोगों को, प्रतिनिधियों को। खुदरा व्यापारी बता रहा है कि इनका नुकसान है और हमको तमाम चीज़ें इनके हमारे इनके चक्कर में हमारा व्यापार जो है वो समाप्त हो रहा है और यानी बदहाली की कगार पर है। और आज ऑनलाइन की जो राह पर व्यापार पहुंच चुका है, क्योंकि ऑनलाइन व्यापार आज सक्सेस हो रहा है और जो जनता है वो लगातार इस व्यवसाय को देख रही है बेहतर रूप में, क्योंकि जनता का मानना यह है कि अगर ये व्यवसाय नहीं होगा तो हमको नई राहें कहाँ से मिलेंगी। आज आप खुद देख रहे हैं जिस तरह से व्यापार हो रहा है, फेसबुक पे व्यापार होता है, अन्य कंपनियों पर व्यापार होता है, तमाम चीज़ों पर व्यापार लगातार किया जा रहा है। तो आप खुद देखिए कि, कि किस तरह से व्यापार आज हो रहा है और उस व्यापार का लाभ भी मिल रहा है। आज आप अपने प्रोडक्ट को किसी भी ई-कॉमर्स कंपनी के साथ जुड़ सकते हैं और अपने उत्पाद को देश के स्तर पर, देश के स्तर पर, देश के किसी भी कोने में आप अपने बेच सकते हैं। तो ये लाभ भी हो रहा है। व्यापारी है जो छोटे वर्ग है, जो स्वरोजगार लगाते हैं, स्वरोजगार छोटी अपनी कंपनी बनाए हुए हैं, अपने लघु उद्योग बनाए हुए हैं, वो लगातार इन कंपनियों से वो कर लेते हैं, टाइप कर लेते हैं और टाइप के माध्यम से वो अपने जो उनका प्रोडक्ट है वो देश के किसी भी कोने भेज सकते हैं बिना किसी टेंशन के, बिना किसी परेशानी के। एक उनको एक सीधा सीधा मुनाफा उनको मिलता है जो कि उनके सीधे उनके खाते में आ जाता है, उसका लाभ भी है। पर कहीं ना कहीं व्यापारी बोलते हैं कि इसका विरोध भी हो रहा है, कि इसका नुकसान भी है, हम लगातार बदहाली के कगार पर पहुंच रहे हैं, लोग हमारे पास राशन नहीं लेते हैं। तो क्या मानते हैं कि कहां पर गलत हो रहा है? क्या ई कॉमर्स कंपनियां गलत कर रही हैं? क्या वास्तव में खुदरा व्यापारियों का व्यापार खत्म हो रहा है? ऐसा नहीं है, केवल एक सोच है। हाँ, मानता हूं कुछ जगह ऐसा हो रहा है, पर ये केवल सोच है। देखिए, ई कॉमर्स कंपनियों की अपनी व्यवस्थाएं हैं, क्योंकि वो ज़्यादा सक्रिय अगर मानी जाती है तो मानी जाती हैं मेट्रो सिटी में, यानी बड़े बड़े सिटियों में। छोटी सिटियों में ये नहीं माना जाता है कि आपका व्यापार नुकसान में हो रहा है, क्योंकि उनकी वहाँ पर क्षमता ही नहीं है और वहाँ पर उनके फ्रेंचाइजी नहीं है, यहाँ पर उनके लोग नहीं है जो आपके व्यापार को भेजे। जैसे आपने कहीं देखा, कई छोटे जिलों में ओला उबर भी नहीं है, छोटे जगहों पे ओला उबर भी नहीं है, गांव में भी नहीं है, वहाँ पर भी जो स्थानीय जो आपके परिवहन के साधन उनका उपयोग होता है। इसके अलावा कहा जाता है कि जो गांव देहात है, जो छोटा एरिया है, रूरल एरिया है, वहाँ भी ये कंपनी सक्सेस नहीं हो सकती, क्योंकि वहाँ पर इनके लोग नहीं हैं, आप वहाँ पर नहीं पहुँचा सकते, काफ़ी दूरियाँ रहती है, परिवहन के साधन भी उतने हाईटेक नहीं होते, उतने उच्चतम स्तर के नहीं होते कि आप चीज़ें पहुँचा पाएँ। तो गांव देहात में अभी भी ये चीज़ें दूर है और वहाँ पर लगातार हम देखते हैं खुदरा व्यापारी ही वहाँ पर काम कर रहे हैं और उनको लाभ भी है और ई कॉमर्स कंपनियों की व्यवस्था वहाँ पर नहीं है। अगर हम नुकसान की बात करें तो नुकसान क्या हो रहा है ई कॉमर्स कंपनी का? सबसे समस्या तो ये है कि ऑनलाइन जो लेन देन सुरक्षित करने के लिए गोपनीयता, जो गोपनीयता होती है उसको प्रदान नहीं करता है। कोई नहीं चाहता उसकी व्यक्तिगत व्यक्ति जानकारी सभी को दिखाई दे, इसलिए उसको खरीदने के पहले सो, उसको साइट पर शोध करना बहुत आवश्यक है। कहीं कहीं पर आपकी प्राइवेसी भी भंग हो जाती है, कई बार आपकी कीमत जो है बड़ी छुपी होती है, उसके संभावित करों का पता ही नहीं होता है, कर लगा दिया जाता है। कई बार आपका उत्पाद जो है जो मिलता है वो भी नहीं आता है, तमाम बार उसमें जो है अंतर होता है, आप मंगाते कुछ हैं और मिलता कुछ है। पर सबसे बड़ा जो यहाँ पर नुकसान होता है वो होता है आपकी प्राइवेसी का, यानी कि आपकी प्राइवेसी भी भंग होती है। और इसके साथ ही नुकसान आपको होता है कि जब आप सामान मंगाते हैं उसकी गुणवत्ता और प्राइवेसी इस इस कदर तक आपकी नुकसानदेह हो सकती है कि कोई भी उस सामान को देख सकता है। अभी हमने कुछ समय पहले देखा था, कई तरह के ऐसे वीडियो वायरल हुए थे जिसमें हम ऑनलाइन सामान मंगाते थे, ऑनलाइन खाने के सामान मंगाते थे और उन कंपनियों के प्रतिनिधि उन सामान को चख लेते थे, उसमें से खा लेते थे, यानी झूठा कर लेते थे। ये भी आपने वीडियो लगातार देखे हैं। और कई बार हम देखते हैं कि जो सामान आपको बताया जा रहा है, दिया जा रहा है, उसमें कहीं ना कहीं सेंध भी लग जाती है कि आपको भेजा जा रहा है फोन और उसमें आ रही है आपकी साबुन की टिकिया, या साबुन की पट्टी, ये साबुन।
फ़ोन के साइज के सामान आपको भेज देते हैं और पैसे भी कट जाते हैं, रिवर्ट भी नहीं होते कई बार। तो कहीं ना कहीं अगर लाभ हो रहा है तो कहीं ना कहीं लोगों को इस चीज़ का नुकसान भी हो रहा है। आप देखते हैं लगातार के बड़े बड़े शोरूम, रिटेल शोरूम रह गए, कई बड़े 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 उनका नाम लूंगा, बड़े संस्थानों का नाम लूंगा जो तमाम तरह के मॉल में मौजूद है और हर तरह की चीज़ बेचते हैं। मैं बताऊंगा, आप देखेंगे कि वह चीज़ भी बेच रहे हैं, जो योजना चल रही है वो भी लगाएंगे, टैक्सेस भी लगाएंगे और साथ ही साथ जो रेट है वो रेट है वो लमसम लमसम सारी चीज़ों का एक समान भी रखते हैं और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको लेना ही पड़ती हैं। यानी जब हम किसी का सामान लेने जाते हैं तो आपको क्या लगता है, जब किसी सब्जी से सब्जी वाले सब्जी खरीदते हैं तो क्या वो उससे आपसे पैसे का जो पॉलीथीन देता है उसका पैसा लेता है? नहीं लेता। क्या हम किसी सामान लेते हैं या कोई मिठाई सामान लेते हैं तो क्या मिठाई वाला आपसे कोई मिठाई के डिब्बे का भी पैसा लेता है? नहीं। जो मिठाई की कीमत लगी रहती है वो मिठाई की कीमत लेता है, जो सब्जी कीमत होती है वो सब्जी कीमत होती है। पर आप इन ई कॉमर्स कंपनियों में जाएंगे, इनके रिटेल शोरूम पे जाएंगे, इनके रिटेल स्टोर पे जाएंगे तो वहां पर अगर आपको थैला दिया जाएगा या आपको कैरी बैग दिया जाएगा तो उसका भुगतान भी आपको करना पड़ेगा, जबकि उसका भुगतान नहीं करना चाहिए। एक प्रकार से उपभोक्ताओं पर यह दबाव है कि आप अगर बड़े बड़े रिटेल स्टोर से जाके सामान लेंगे तो जो कैरी बैग का है उसका पैसा भी आपको लिया जाएगा और लगातार आपको ठगने का प्रयास भी वहां किया जाता है। हम देखते हैं कि अगर कोई चीज खराब होती है, हम कोई चीज खराब कोई चीज खराब होती है तो हम अगर अपने स्थानीय दुकानदार से लेते हैं तो उस चीज को लेने के बाद हम वहां पर जा सकते हैं, उससे शिकायत कर सकते हैं। पर ऑनलाइन अगर हम कोई चीज मंगाते हैं तो फिर हमको चक्कर भी काटने पड़ते हैं, क्योंकि वो जो सामान है वो एक कंपनी के माध्यम से आपके पास आया है और सामान की शिकायत करने के लिए आपको अलग अलग व्यवस्थाओं से गुजरना पड़ता है, जिसमें आप समय से ही परेशान होते हैं, पैसे से ही परेशान होते हैं। कई बार आपकी समस्या सुलझती ही नहीं है, क्योंकि जो स्थानीय कंपनी है, स्थानीय ग्राहक है, वो उस चीज़ के लेते ही नहीं है, उसको सुधारते ही नहीं, उसकी सर्विस ही नहीं करते हैं। कई कंपनियां ऐसी हैं जो अपने उत्पाद तो बेच देती पर उनके सर्विस सेंटर ही नहीं होते हैं, और होते भी हैं तो मेट्रो सिटीज में होते हैं, बड़े बड़े शहरों में होते हैं, जिस कारण उन उत्पादों को लेने वाले, उन उत्पादों को उपयोग करने वाले लोग उन उत्पादों को सुधरवाने के लिए परेशान हो जाते हैं और आखिरी में एक खराब छवि उन लोगों में उस उत्पाद के लिए बनती है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हम अपने आसपास के दुकानदार से, आसपास के जो व्यवसायी से कोई सामान लेते हैं तो उसकी हम शिकायत भी कर सकते हैं, उनसे बदल भी सकते हैं और जो भी उसकी समस्या है उससे उसका निदान भी करा सकते हैं। पर ऑनलाइन व्यवस्था में ऐसा नहीं है, क्योंकि आपको बिल दिया जाएगा, हो सकता है जो स्थानीय सर्विस सेंटर वहां पर हो ही ना, और अगर जो दुकानदार भी है तो हो सकता है कि चूंकि आपने सामान उससे नहीं लिया है, उसकी कंपनी का सामान लिया है, तो आपको उसको सुधरवाने में या बदलवाने में कुछ ना कुछ कुछ टर्म या कंडीशन, कुछ ऐसी बातें आपको बताएगा, कुछ ऐसे नियम बताएगा, कुछ ऐसे कानून बताएगा जिससे आप निश्चित रूप से परेशान होते नजर आएंगे। और ये होता नहीं है, ये हमेशा हुआ है, लोगों को दिखाई भी दिया है। अगर ऑनलाइन शॉपिंग हम कर रहे हैं, कुछ हमको लाभ मिल रहा है तो कुछ नुकसान भी हो रहे हैं। छोटे व्यापारी विरोध कर रहे हैं क्योंकि उनको पता है कि इस माध्यम से उनका व्यापार खत्म हो रहा है और कहीं ना कहीं अगर ई कॉमर्स कंपनियां काम कर रही हैं, उनका दबदबा बढ़ रहा है, तो सरकार को राजस्व भी मिल रहा है क्योंकि वो हर सामान बिल के साथ बेचते हैं। ये हम भी जानते हैं कि खुदरा व्यापारी जहाँ से हम सब सामान लेते हैं, चाहे सब्जी वाला हो, चाहे दूध वाला हो और चाहे राशन वाला हो, आपको अमूमन बिल नहीं देते। बिल नहीं देते तो जो भी पैसा आपका होता है, टैक्स का पैसा होता है, सारा उनके पास काले धन के रूप में जमा होता है। और जैसे तमाम आपने अभी हाल में ही कई उदाहरण देखे होंगे किस तरह की छापे पड़ रहे थे, किस तरह की रेड हो रही थी और कितना काला धन, कितना पैसा और लोगों के पास नजर आया, जिसकी उम्मीद लोगों ने की ही नहीं थी कि कितना पैसा इतना निकलेगा। और ये हिंदुस्तान में आज नहीं है, जमाने से लोगों के यहाँ जो इस तरह के व्यापारी उनके रेट पड़ती रही है और बड़ी संख्या में, बड़ी मात्रा में, बड़ी अनुपात में इस तरह का पैसा निकला है, क्योंकि वो पैसा तो आम जनता का है, पर है कैसे? क्योंकि उन तक बिल ही नहीं दिया गया। जब बिल नहीं देते हैं, जब बिल लेते नहीं हैं, तो निश्चित तौर पर जो भी पैसा टैक्स का होता है वो उन खुदरा व्यापारियों के पास चला जाता है और वो उस पैसे का उपयोग करते हैं अपने लाभ में। तो अगर कहीं उनको नुकसान हो रहा है तो कहीं फायदा भी हो रहा है, क्योंकि पर यहाँ पर मैं अगर एक कंपेरिजन की बात करूंगा तो ई कॉमर्स कंपनियों का दबदबा लगातार बढ़ता जा रहा है। पहले हम देखते थे, पहले कपड़े आए, फिर और इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम आए, फिर धीरे धीरे चीज़ें बढ़ती रही, मोबाइल आए, और साथ ही साथ फिर अब स्थिति ये है कि तमाम कंपनियां ऐसी हैं जो कि आपको खाना भी पहुंचा रही हैं। अगर आप चाय पीना चाहते हैं तो सुबह आपको चाय भी मिलेगी, अगर आप खाना खाना चाहते हैं आपको खाना भी मिलेगा, अगर आप नाश्ता करना चाहते हैं आपको नाश्ता भी मिलेगा। आप जिस समय बोलेंगे आपके दर की डली यानी आपके डोर स्टेप पर आपको वो चीज़ मुहैया हो जाएगी। ये व्यवस्थाएं जो खाद्य कंपनियां हैं, जो कि खाद्य की सुविधाओं में आई हैं, जो कि खाद्य की ई कॉमर्स में आई हैं, जो कि खाद्य के ऑनलाइन व्यापार में आई हैं, वो लोग ऐसा कर रही हैं। तो यहाँ पर केवल कंपनियां सामान नहीं बेच रही हैं, यहाँ बेच रही हैं खाना भी, आप सब्जी भी ले सकते हैं। पर यहाँ पर कई बार आप देखते हैं कि F double S A I जो food safety and standard authority of India है, वो कई बार छापे भी मारता है। आप देखते हैं बड़े बड़े शोरूम में, बड़े बड़े रिटेल स्टोर पे खराब उत्पाद है, वो खराब गुणवत्ता के पाए जाते हैं, वो एक्सपायरी डेट के पाए जाते हैं। तो कहीं ना कहीं कमियां भी हैं। जो जो हम चाह रहे हैं वो हमको मिलता भी है, कई बार नहीं भी मिलता है, क्योंकि उनकी गुणवत्ता अच्छी होने की गारंटी कोई कोई नहीं लेता है। सब सब केवल बात बोलते हैं कि ये बेहतर है, ये अच्छा है, पर इसकी कोई जानकारी, कोई गुणवत्ता की जिम्मेदारी नहीं लेता है।
और हम करते रह जाते हैं सिर्फ शिकायत। तो अगर ई कॉमर्स व्यापार बढ़ रहा है तो उसकी कुछ अच्छाई भी है तो कुछ नुकसान भी। और अगर खुदरा व्यापारी इस व्यापार से प्रभावित हो रहे हैं, वो कह रहे हैं कि इस व्यापार से हमारा नुकसान हो रहा है, तो उनको भी कुछ अपने व्यापार की परिपाटी चेंज करनी पड़ेगी, बदलनी पड़ेगी कि जिस तरह से वो कई तरह की योजनाएं लेके आते हैं, वो कई तरह की स्कीम लेके आते हैं, वो कई तरह के छूट लेके आते हैं, तो आपको भी वो छूट देनी चाहिए। अगर आपको अपने व्यापार को बढ़ाना है और आज के समाज के हिसाब से अपने व्यापार को उस दृष्टिकोण से देखना है तो आपको भी ये बदलाव करने होंगे, क्योंकि ई कॉमर्स कंपनियों का जो दायरा है वो उन्हीं तक है, उन्हीं शहरों तक है जहां पर आदमी के पास एंड्राइड है और उनके सेल्स स्टोर बने हैं, उनके सर्विस स्टोर बने हैं और साथ ही उनकी फ्रेंचाइजी यानी उनके सहयोगी संस्थाएं भी हैं जो उनके सामान को वितरित करती हैं और भेजती हैं और लेती हैं और जो उनके ग्राहक उस तक पहुंचाती हैं। पर गांव जहाँ की साठ परसेंट आबादी रहती है वहां पर ई कॉमर्स कंपनियां नहीं पहुंच पाई हैं। वहां आज भी खुदरा व्यापारी हैं, वहां आज भी पंसारी हैं, वहां आज भी दूध के व्यापारी हैं। वो व्यापारी जो कि अपने व्यापार को लोगों के बीच करते हैं, उनके ऊपर कोई दिक्कत नहीं है। कई ऐसे शहर हैं जहां तक, जहां अभी जो ऑनलाइन जो ई कॉमर्स कंपनी है वो अब तक नहीं पहुंच पाई है। वहां आज भी ओला उबर जैसी कंपनियां नहीं पहुंच पाई हैं। वहां आज भी जो सामान्य परिवहन के साधन है वही उपलब्ध है। तो व्यापार का दायरा तो है, पर उन्हीं जगह पे जहां मेट्रो सिटीज है, जहां बड़े लोग संख्या में लोग हैं, जहां बड़े एडवांस लोग हैं, जहां रहन सहन बहुत उच्च स्तर पर है, वहां पर ये कंपनियां बहुत सक्रिय हैं और लगातार लोगों को इसका फायदा भी मिल रहा है, स्कीम भी मिलती, तमाम तरह के ऑफर आते रहते थे, त्योहार पे हो चाहे तमाम चीज़ों पे हो। तो ई कॉमर्स कंपनियां, जहां मैं आज हमारा चर्चा का विषय रहा, ई कॉमर्स कंपनियों का फायदा भी है तो नुकसान भी है। पर अगर खुदरा व्यापारियों को इस ई कॉमर्स कंपनियों से प्रतियोगिता करनी है, प्रतियोगी होना है, कंपटीशन करना है, तो उनको निश्चित रूप से अपने व्यापार में कुछ ना कुछ बदलाव करने होंगे। जैसे एक ई कॉमर्स कंपनियां भी आपके घर दरवाजे की दहलीज पर यानी आपके डोर स्टेप पर सामान भेजते हैं, तो आप भी वो प्रथा शुरू कर सकते हैं, वो व्यवस्था शुरू कर सकते हैं, क्योंकि आपको हर ग्राहक का घर भी पता है, जानकारी भी है, और इस प्रथा के माध्यम से आप उन कंपनियों का एक समानांतर आप अपने आप को स्थापित भी कर पाएंगे। और साथ ही कुछ ऐसी योजना भी, स्कीम भी निकाली है जिससे जो बड़ी ई कॉमर्स कंपनियां हैं इनके दबदबे को कम किया जा सके और आप भी एक बड़ी ई कॉमर्स कंपनी के रूप में तब्दील हो पाए और बेहतर काम कर पाए, क्योंकि जहां बात होती है वहां सोच होती है, वहीं विकास होता है और वहीं होता है बदलाव। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगले बार किसी नए मुद्दे का बोलेगा। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।